पाचीन समय की बात है, एक गाउं में एक बुढ़ी काकी रहती थी, उनके पती का देहांथ हो चुका था, बेटा तरुन भी एक बिमारी में चल बसा, अब उनका एक भतीजे बुद्धिराम के अलावा और कोई न था, उसी भतीजे के नाम उन्होंने अपनी सारी संपत्ती ल मैं आपकी सेवा आपके बेटे की तरह करूंगा, किसी भी तरह की कोई कमी नहीं रहेगी, अब आप ही मालकीनों हमारी, आपका हुकम सराखो पर शुरू शुरू में बुद्धिराम और प्रेमा ने बुड़ी काकी का ध्यान रखा, पर वक्त के साथ साथ उनका रंग सामने आता गया, उस संपत्ती की वार्शिक आये डेड़ दो सो रुपए से कम न थी, फिर भी बुड़ी काकी को पेट भर भोजन भी कठिनाई से मिलत था, एक दिन काकी बोली, मेटी प्रेमा बहुत भूख लगी है, दो पेहर के दो बजने को हैं अभी तक कुछ नहीं खाया, मुझे भोजन दे दो बेटा, कितना खाती हो, तुम रुख जाओ थोड़ा, बन रहा है खाना मिल जाएगा तुम्हें भी, संपूर्ण परिवार में यदि काकी से किसी को प्रेम था, तो वह बुद्धी राम की छोटी लड़की लाडली थी, लाडली बोली, दादी ये लो बिसकुट, तब तक आप ये खा लो, रात का समय था, बुद्धी राम के द्वार पर शहनाई बज रही थी, और चारपाईयों पर महमान विश्राम कर रहे थे, आज बुद्धी राम के बड़े लड़के मुखराम का तिलक आया है, ये उसी का उत्सव है, प्रेमा महमानों के लिए भोजन में व्यस्त थी, भट काकी अपने कमरे में सो रही थी, ये स्वाद मिश्रत सुगंधी उन्हें बेचैन कर रही थी और उनकी नीन खुल गई, वे मन ही मन विचार कर रही थी, शायद मुझे पूरिया ना मिलेंगी, इतनी देर हो गई कोई भोजन लेकर नहीं आया, मालुम होता है सब लोग भोज कर चुके हों और मेरे लिए कुछ ना बचे, परन्तु प्रेमा के भय से उन्होंने फिर मौन धारन कर लिया, बुड़ी काकी देर तक इन्ही दुखदायत विचारों में ढूबी रही, बुड़ी काकी की कलपना में पूरियों की तस्वीर नाचने लगी, मैं सोचने लगी, फूब लाल लाल फूली फूली होंगी, कचोडियों में अजवाएं की महका रही होगी, एक पूरी मिलती तो जरा हाथ में लेकर देखती, क्यों ना चलकर कढ़गा के सामने ही बैठू, इस प्रकार निर्ने करके, बुड़ी काकी लाठी टेक टेक कर बड़ी कठिनाई से च भेरे हुआ जितना भूखे कुत्ते को खाने वाले के सम्मुख बैठने में होता है, प्रेमा उस समय कारे भार में व्यस्त थी, कभी इस कोठे में जाती, कभी कढ़ा के पास जाती, कभी भंडार में जाती, किसी ने बाहर से आकर कहा, थंडाई देने लगी इतने में फिर किसी ने आकर कहा वे शंभू के लिए कुछ खाने को निकाल रही थी कि एक तीसरे आदमी ने आकर पूछा अभी भोजन तयार होने में कितना समय है बेचारी अकेली स्त्री दोड़ते दोड़ते व्याकुल हो रही थी जुनजलाती थी परन्तु क्रोध प्रकट करने का अफसर ना पाती थी प्यास से स्वेम गला सूख रहा था परन्तु इतना समय ना था कि जरा पानी पी ले इस अवस्था में उसने बूढ़ी काकी को कड़हा के पास बैठी देखा तो जल गई, क्रोध न रुक सका उसे जटक कर बोली ऐसे पेट में आग लगे, पेट है या भाड अभी महमानों ने नहीं खाया, अगवान को भोग नहीं लगा तब तक धहरे नहीं हो सका, जल जाए ऐसी जीब दाओ देखेगा तो कहेगा कि बुढ़िया को भर पेट खाने को नहीं मिलता ना कटवा करदम लेंगी, भला चाहती हो तो जाकर कमरे में बैठो जब घर के लोग खाने लगेंगे तब तुम्हे भी मिलेगा, हाँ बुढ़ी काकी ने सिर उठाया और चुपचाब अपने कमरे में चली गई भोजन तयार हो गया है, आंगन में पतले पड़ गई, महमान खाने लगे बुढ़ी काकी अपने कमरे में जाकर पश्चा ताप कर रही थी कि उन्हें प्रेमा पर क्रोध नहीं था अपनी जल्दबाजी पर दुख था, मैं सोच रही थी सच ही तो है, जब तक महमान लोग भोजन ना कर चुकेंगे, घर वाले कैसे खाएंगे मुझसे इतनी देर भी न रहा गया, अब जब तक कोई बुलाने नहीं आएगा, ना जाओंगी मन ही मन इस प्रकार का विचार कर वह बुलाने की प्रतीक्षा करने लगी और सोचने लगी अब पत्तल बिच गई होंगी, अब महमान आ गए होंगे, लोग हाथ पैर दो रहे होंगे मालूम होता है, लोग खाने बैठ के, हाँ यह विचार कर वह मन को बहलाने के लिए लेट गई, धीरे धीरे एक गीद गुन गुनाने लगी उन्हें मालूम हुआ कि मुझे गाते देर हो गई, वह सोच रही थी क्या इतनी देर तक लोग भोजन ही कर रहे होंगे, किसी की आवाज सुनाई नहीं देती फिर से बुढ़ी काकी लाठी टेक टेक कर आंगन में आ गई, उन्होंने देखा कि महमान मंडली अभी बैठी हुई थी कि इतने में बुढ़ी काकी उनके बीच में आ पहुँची, कई आदमी चोकते हुए बोले अरे, ये बुढ़ीया कौन है? यहां कहां से आ गई? देखो, किसी को चूना दे पंडित बुढ़ीराम काकी को देखते ही क्रोध से तिल मिला गए उन्होंने काकी के दोनों हाथ पकड़े और घसीटते हुए लाकर उन्हें अंधेरे कमरे में धम से पटक दिया मेहमानों ने भोजन किया, घरवालों ने भोजन किया, बाजे वाले सब ही भोजन कर चुके, परन्तु बुढ़ी काकी को किसी ने न पूछा बुढ़ीराम और प्रेमा दोनों ही बुढ़ी काकी को उनकी निरलजता के लिए दंड देने का निश्चय कर चुके थे अकेली लाडली उनके लिए तड़प रही थी लाडली को काकी से अत्यंत प्रेब था वे जुंजला रही थी और सोच रही थी हम लोग काकी को क्यूं बहुत से पूडियां नहीं देते क्या महमान सब की सब खा जाएंगे और यदि काकी ने महमानों से पहले खा लिया तो क्या बिगड़ जाएगा उसने अपने हिस्से की पूडियां बिलकुल न खाई थी वे उन पूडियों को काकी के पास ले जाना चाहती थी रात को ग्यारा बच गए थी फ्रेमा आंगन में पड़ी सो रही थी लाडली की आँखों में नीन न आती थी काकी को पूडियां खिलाने की खुशी उसे सोने न देती थी उसे जब विश्वास हो गया कि उसकी अम्मा सो रही है तो वे चुपके से उठी और विचारने लगी एसे चलूँ उसने पिटारी उठाई और बुड़ी काकी के कमरे की ओर चली बुड़ी काकी को केवल इतना स्मरण था कि किसी ने उनके हाथ पकड़कर घसीटे और वे मूर्चित हो गई जब वे सचेत हुई तो किसी की जरा भी आहट ना मिली वे समझ गई कि सब लोग खा पी कर सो गए रात कैसे कटेगी इतने में लाड़ी बुड़ी काकी के पास आ जाती है और उनसे कहती है ये लो आप खाना खालो तेरी मा ने भिजवाया है नहीं ये मेरे हिस्से का खाना है आप खालो विचारी बुड़ी काकी भूख से व्यकुल उसने ये भी ना सोचा कि लाड़ी ने कुछ खाया या नहीं उसने तुरंद खाना शुरू कर दिया पर उतने में उसका क्या भला होता बुड़ी काकी तो बहुत भूखी थी उनसे रहा नहीं गया तब उन्होंने लाडली से कहा लाडली बेटा मुझे और भूख लगी है जा मेरे लिए और ले आ दादी अब कुछ नहीं बचा ये तो मैंने अपने हिस्से की पुडिया बचाई थी लाडली मेरा एक काम कर दे मेरा हाथ पकड़ कर महमानों की जूटी पत्तल तक ले चल उसी वक्त प्रेमा की आँख खुली उसे मालूम हुआ कि लाडली तो उसके पास है ही नहीं उसे वहाँ न पाकर वो उट पैठी और आवाज लगाने लगी अरे लाडली कहां गई लाडली बेटा कहां है तू तो क्या देखती है कि लाडली जूटी पत्तलों के पास चुपचाप खड़ी है और बूरी काकी पत्तलों पर से पूरियों के टुकड़े उठा उठा कर खा रही है रूपा का कलेजा सन्न से हो गया ये वो नजारा था जिससे देखने वालों के दिल काप उठे प्रेमा को गुसा ना आया दर्द और खौफ से उसकी आँखे भर आई वह बोली भाई, मैं इतनी बेरहम हूँ जिसकी जायदाद से मुझे दो सो रुपए साल की आमदनी हो रही है उसकी ये दुरगत ए इश्वर मुझसे बड़ा भारी गुना हुआ है मुझे माफ कर दो आज मेरे बेटे का तिलक था सैकड़ो आदमियोंने खाना खाया मैं उनके इशारे की गुलाम बड़ी हुई थी जिसकी बदौलत हजारों रुपए खाए उसे आज के दिन भी पेट भर कर खाना ना दे सकी उसने भंडारे का दर्वाजा खोला और तुरंत खाना बनाने लगी एक थाली में खाने की सब चीजें सजा कर लिये हुए बुढ़ी काकी की तरफ चली उसने बुढ़ी काकी को खाना दिया इतने में बुढ़ी राम भी जाग उठा और अपने गुनाहों की माफी भी मांगी साथ ही वह भी अपने किये पर बहुत शर्मिंदा हुआ प्रेमा बोली मुझे माफ कर दो काकी मैंने आपके साथ बहुत जुलम करे हैं मुझे माफ कर दो हाँ काकी अपने बुढ़ी राम को माफ कर दो अपसे आपके साथ ऐसा कभी नहीं करेंगे भोले भाले बच्चों की भाती जो मिठाईयां पाकर मार और तरसकार सब भूल जाता है बुढ़ी काकी वैसे ही सब भुला कर बैठी हुई खाना खा रही थी उनके एक-एक रोएं से सच्ची सदिच्छाएं निकल रही थी और रूपा बैठी स्वर्गिये द्रिश्च का आनंद लेने में निमग न थी अपनी पतनी से कहता है अरे सुनों शेहना आया है लाओ जो रुपे रखे हैं उसे दे दो अरे किसी तरह गर्दन तो छूटे मुन्नी जाडू लगा रही थी वो बोली इन ही तो रुपे हैं दे दू तो कंबल कहां से आएगा माग पूस की रात खेत में कैसे कटेगी उससे कह दो फसल पर रुपया दें गया भी नहीं है हलकू थोड़ी देर तक चुपचाप खड़ा रहा और अपने दिल में सोचता रहा पूस सर पर आ गया है बगएर कंबल के खेत में रात को वो किसी तरह सो नहीं सकता मगर शेहना माने का नहीं और फिर मुन्नी से कहा ला दे दे गरतन तो किसी तरह से बचे कमल के लिए कोई दूसी तरकीब सोचूँगा मुन्नी उसके पास से दूर हट कई और आँखे टेड़ी करती हुई बोली पर चुके दूसरी तरकीब जरा सुनू कौन तरकीब करोगे हाँ नजाने कितना रुपया बाकी है जो किसी तरह आदा ही नहीं होता मैं कहती हूँ तुम खेती क्यों नहीं छोड़ देते मर बर कर काम करो पैदावार हो तो उससे करजा आदा करो ऐसी खेती से बाज आए मैं रुपय ना दूँगी हाँ हलकू रंजीदा होकर बोला तो क्या गालियां खाऊं गाली क्यों देगा क्या उसका राज है मगर यह कहने के साथ ही उसकी तनी हुई भवें धीली पड़ गई फिर उसने ताकपर से रुपय उठाए और लाकर हलकू के हाथ पर रख दिये फिर बोली तुम अपकी खेती छोड़ दो हाँ मजदूरी में सुक से एक रोटी तो खाने को मिलेगी किसी की धोस तो ना रहेगी अच्छी खेती है मजदूरी करके लाओ वो भी उसमें छोग तो खलकू ने रुपय लिये और इस तरह बाहर चला उसने एक एक पैसा काट कर तीन रुपय कंबल के लिए जमा किये थे वो आज निकले जा रहे हैं एक एक कदम के साथ उसका दिमाग अपनी नादानी के बोट से दबा जा रहा था पूस की अंधेरी रात आसमान पर तारे भी ठिठोडते हुए मालूम होते थे हलकू अपने खेट के किनारे ओक के पत्तों की एक छत्री के नीचे बास के खटोले पर अपनी पुरानी गाड़े की चादर ओड़े हुए काप रहा था खटोले के नीचे उसका साथी कुट्ता जबरा पेट में मुह डाले सर्दी से कू कू कर रहा था दो में से एक को भी नीच ना आती थी हलकू ने घुटनों को गरदन में चिम्टाते हुए कहा क्यों जबरा जाड़ा लगता है तो यहां क्या लेने आया था अब खा सर्दी मैं क्या करो अब रो जबरा ने लेटे हुए दुम हिलाई शायद वो ये समझ गया था कि उसकी कू कू की आवाज से उसके मालिक को नीन नहीं आ रही है हलकू ने हाथ निकाल कर जबरा की ठंडी पीट सहलाते हुए कहा कल से मेरे साथ ना आना नहीं तो ठंडे हो जाओगे ये पचुआ हवा ना जाने कहां से बर्फ लिये आ रही है उठू फिर एक चिलम भरू किसी तरह रात तो कटे आठ चिलम तो पी चुका ये खेती का मज़ा है हलकू उठा और गढ़े में जरा सी आग निकाल कर चिलम भरी जबरा भी उठ बैठा हलकू ने चिलम पीते हुए कहा पिएगा चिलम जाड़ा तो क्या जाता है आज अरा मन बहल जाता है आज और जाड़ा खा ले कल से मैं यहाँ पियाल बिछा दूँगा उसमें घुस कर बैठना जाड़ा नहीं लगेगा जबरा ने अगले पंजे उसके घुटनों पर रख दिये और उसके मुह के पास अपना मुह ले गया हलकू को उसकी घर्म सास लगी चिलम पीकर हलकू फिर लेटा और ये तै कर लिया कि चाहे जो कुछ हो अपकी सो जाओंगा लेकिन एक लमहे में उसका कलेजा कापने लगा कभी इस करवट लेटा कभी उस करवट जब किसी तरह ना रहा गया तो उसने जबरा को धीरे से उठाया और उसके सिर को थपथपा कर उसे अपनी गोद में सुला लिया कुट्टे के जिस्म से मालूम नहीं कैसी बद्बू आ रही थी पर उसे अपनी गोद से चिम्टाते हुए ऐसा सुख मालूम होता था जो इधर महीनों से उसे ना मिला था जबरा शायद ये खयाल कर रहा था कि बहिश्ट यही है और हलकू की रूह इतनी पाक थी कि उसे कुट्टे से बिलकुल नफरत ना थी वो अपनी गरीबी से परिशान था जिसकी वजह से वो इस हालत को पहुँच कया था ऐसी अनोखी दोस्ती ने उसकी रूह के सब दर्वाजे खोल दिये थे इतने में जबरा ने किसी जानवर की आहट पाई वो जपट कर उठा और छपरी से बाहर आकर भौकने लगा हलकु ने उसे कई बार पुचकार कर बुलाया पर वो उसके पास ना आया खेत में चारों तरफ दोड़ दोड़ कर भौकता रहा एक लमहे के लिए आ भी जाता तो फौरण ही फिर दोड़ता फर्स की अदाएगी ने उसे बेचैन कर रखा था एक घंटा गुजर गया सर्दी बढ़ने लगी हलकु उठ बैठा और दोनों घुटनों को चाती से मिला कर सिर को छुपा लिया फिर भी सर्दी कम ना हुई उसने उठकर आसमान की ओर देखा अभी कितनी रात बाकी है अभी एक घड़ी से ज्यादा रात बाकी है हलकु के खेट से थोड़ी दूर के फासले पर एक बाग था पतज़र शुरू हो गई थी बाग में पत्तों का धेर लगा हुआ था हलकु ने सोचा चल कर पत्तियां बटोरू और उनको जला कर खूप तापू रात को कोई मुझे पत्तियां बटोरते देखे तो समझे कि कोई भूत है कौन जाने कोई जानवरी चुपा बैठाओ मगर अब तो बैठे नहीं राह जाता बहुत धंड है उसने पास के अरहर के खेत में जाकर कई पौधे उखाड़े और उसका एक जाडू बना कर हाथ में सुलकता हुआ उपला लिए बाग की तरफ चला जबरा ने उसे जाते देखा तो पास आया और दुम हिलाने लगा हलकु ने कहा हाँ अब तो रहा नहीं जाता जबरू चलो बाग में पत्तियां बटोर करता पे एक अठे हो जाएंगे तो फिरा कर सोएंगे अभी तो रात बहुत है हलकु ने आग जमीन पर रखती और पत्तियां बटोरने लगा थोड़ी देर में पत्तों का एक धेर लग गया हाथ ठिटुड़ते जाते थे नंगे पाउं गले जाते थे और वो पत्तियों का पहाड खड़ा कर रहा था उसी अलाव में वो सर्दी को जला कर खाक कर देगा थोड़ी देर में अलाव जल उठा उसकी लौ उपर वाले दरख्त की पत्तियों को छू छू कर भागने लगी हल्कू अलाव के सामने बैठा हुआ आग ताप रहा था एक मिनट में उसने अपनी चादर बगल में दबा ली और दोनों पाउं पहला दिये उसने जबरा से कहा क्यों जबरा अब तो ठंड नहीं लग रही है न जबरा ने कूं कूं करके गोया कहा अरे अब क्या ठंड लगती ही रहेगी पहले ये तरकीब नहीं सुझी नहीं तो इतनी ठंड क्यों खाते जबरा ने दुम हिलाई हल्कू बोला अच्छा आओ इस अलाव को कूट कर पार करें देखें कौन निकल जाए है अगर जल गए बच्चा तो मैं दवा ना करूंगा अब मुन्नी से कलिये न जड़ देना कि राट ठंड लगी और ताप ताप कर राट काटी वरना लड़ाई करेगी वो ये कहता हुआ वो उच्छा और उस अलाव के उपर से साफ निकल गया पैरों में जरा सी लिपट गई पर वो कोई बात न थी जबरा अलाव के गिर्द घूम कर उसके पास खड़ा हुआ हलकू ने कहा चलो चलो उपर से कूट कर आओ वो फिर कूदा और अलाव के उस पार आ गया पत्तियां जल चुकी थी बगीचे में फिर अधिरा चा गया था राख के नीचे कुछ कुछ आग बाकी थी हलकू ने फिर चादर ओड़ ली और गर्म राख के पास बैठा हुआ एक गीत गुन गुनाने लगा उसके जिस्म में गर्मी आ गई थी पर जू जू सर्दी बढ़ती जाती थी उसे सुस्ती दबा लेती थी जबरा जोर से भौक कर खेट की तरफ भागा हलकू को ऐसा मालुम हुआ कि जानवर का एक जुन्ड उसके खेट में आया शायद नील गाय का जुन्ड था उनके कूदने और दोरने की आवाजे साफ कान में आ रही थी फिर ऐसा मालुम हुआ कि खेट में चर रही है उसने दिल में कहा जबरा के होते हुए कोई जानवर खेट में नहीं आ सकता नोची डाले मुझे वहम हो रहा है अरे मुझे भी कैसा धूका हुआ उसने जोर से आवाज लगाई जबरा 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 भौकता रहा उसके पास ना आया जानवरों के चरने की आवाज चर चर सुनाई देने लगी हलकू अब अपने को फरेब न दे सका मगर उसे उस वक्त अपनी जगा से हिलना जहर मालूम होता था वे अपनी जगा से ना हिला बैठे बैठे जानवरों को भगाने के लिए चिलनाने लगा लिए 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 मगर जबरा फिर भौक उठा अगर जानवर भाग जाते तो वो अब तक लोट आया होता नहीं भागे अभी तक चर रहे हैं शायद वो सब भी समझ गए है कि इस सरदी में कौन भीगा है जो उनके पीछे दोड़ेगा फसल तयार है कैसी अच्छी खेती थी सारा गाउं देख देख कर जलता था उसे ये अभागे तबाह किये डालते हैं अब हलकू से ना रहा गया वो पका इरादा करके उठा और दो तीन कदम चला बिच्छू के डंक का सा जोका लगा वो फिर बुचते हुए अलाव के पास आ बैठा और राख को कुरेद कुरेद कर अपने ठंडे जिस्म को गर्माने लगा जबरा अपना गला फाड़े डालता था नील गाएं खेत का सफाया किये डालती थी और हलकू गर्म राख के पास बेहिस बैठा हुआ था आखिर वहीं चादर ओड़कर सो गया सवेरे जब उसकी नींद खुली तो देखा चारो तरफ धूप फैल गई है और मुन्नी खड़ी कह रही है यहां आज सोते ही रहोगे तुम यहां मीठी नींद सो रहे हो और उधर सारा खेत चौपट हो गया सारे खेत का सत्या नास हो गया भला कोई ऐसे भी सोता है तुम्हारे यहां मंडिया डालने से क्या हुआ हलकू ने बात बताई अरे मैं मरते मरते बचा तुझे अपनी खेत की पड़ी है पेट में ऐसा दर्द उठा कि मैं ही जानता हूँ दोनों फिर खेत के डांडे पर आए देखा खेत में एक पौधे का नाम नहीं और जबरा मंडिया के नीचे चित पड़ा है बदन में जान नहीं है दोनों खेत की तरफ देख रहे थे मुन्नी दुखी मन से कहती है सभी खेती करना छोड़ दो और मजदूरी करना शुरू कर दो कम से कम एक वक्त की रोटी तो सुकून से खाएंगे अलकू प्रसन हो कर बोला हाँ मस्तूरी ही ठीक है कम से कम रात में ठण में खेत पर आकर नहीं सोना पड़ेगा